Welcome to Blade Learner K12. आज हम Vedic maths square root of perfect square numbers rule पढ़ेंगे। It's me Amit Kumar. अगर आप इससे पहले वाला video नहीं देखे हैं, आई बटन पे क्लिक करके पहले उसे देखें, फिर इस video को देखें, क्योंकि सभी एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। देखिए, यूनिट्स डिजिट ऑफ क्वेश्चन यदि वन रहेगा तो हमको क्या हिंट देता है? आंसर का यूनिट डिजिट या तो वन हो सकता है या नाइन हो सकता है। इसको हमने पिछले video में पढ़ा रखा है। क्यों होगा वन? वन स्क्वायर वन होता है, नाइन स्क्वायर एट्टी वन होता है, यूनिट डिजिट एट्टी वन का वन होता है। अगर क्वेश्चन का यूनिट्स डिजिट फोर हो, इट मीन्स आंसर का यूनिट्स डिजिट या तो टू होगा या एट होगा, क्योंकि टू स्क्वायर भी फोर होता है, एट स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, सिक्सटी फोर का यूनिट डिजिट फोर है। अगर क्वेश्चन का क्वेश्चन में यूनिट्स डिजिट फाइव है, इट मीन्स आंसर का भी यूनिट्स डिजिट फाइव होगा। अगर क्वेश्चन का यूनिट्स डिजिट सिक्स है, आंसर का यूनिट डिजिट या तो फोर होगा या सिक्स होगा, क्योंकि फोर स्क्वायर सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन का यूनिट डिजिट सिक्स एंड सिक्स का स्क्वायर जो है थर्टी सिक्स होता है, थर्टी सिक्स में भी यूनिट डिजिट क्या है, सिक्स है। अंडरस्टूड। अगर क्वेश्चन का यूनिट डिजिट नाइन है, इट मीन्स आंसर का यूनिट डिजिट या तो थ्री होगा या सेवन होगा, क्योंकि थ्री स्क्वायर नाइन होता है, सेवन स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है। मीन्स हिंट मिल रहा है फोर्टी नाइन का यूनिट डिजिट क्या है, नाइन है। अंडरस्टूड। ये सारे perfect square मैंने लिख रखा है वन से लेकर के ट्वेंटी फोर तक। इन सभी के हेल्प से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। मेथड देखिए, मेथड सीखिए क्वेश्चन को सॉल्व करके। सी एट एट थ्री सिक्स का square root निकालना है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एट एट थ्री सिक्स का square root निकालना है। देखिए इसको कैसे सॉल्व करना है। राइट से पेयरिंग करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम इसका जो है आंसर का टेंस प्लेस डिजिट निकालते हैं, कौन सा होगा। देखिए एट्टी एट जो है ना, एट्टी एट किसके बीच में आएगा बताइए। ये आपको एट्टी वन हंड्रेड के बीच में आएगा ना, eighty one and hundred, eighty eight in between eighty one hundred. Eighty one क्या है, नाइन स्क्वायर, हंड्रेड क्या है, टेन स्क्वायर।
इसमें क्या है, कम वाले के पास जाना है हेलो करने के लिए। हेलो किए हम किसको, टिक साइन के साथ नाइन को। मीन्स हमारे पास ये आंसर का आंसर का टेंस प्लेस डिजिट मिल गया, टू डिजिट में आंसर आएगा, टेंस प्लेस डिजिट मिल गया, क्या मिल गया, नाइन। ठीक है, वंस प्लेस डिजिट क्या होगा, वंस प्लेस डिजिट क्या होगा ये हमें पता करना है। देखिए ये थर्टी सिक्स दे रखा है, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स डिसाइड करेगा वंस प्लेस डिजिट क्या होगा। थर्टी सिक्स के यूनिट प्लेस पे क्या है, सिक्स है। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था, अगर क्वेश्चन के यूनिट डिजिट पे, अगर क्वेश्चन के यूनिट डिजिट पे सिक्स हो, इट मीन्स आंसर के यूनिट प्लेस पे या तो फोर होगा या सिक्स होगा। मीन्स आंसर में यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है, या तो फोर या सिक्स। ठीक है, अब इस फोर और सिक्स में से क्या होगा, देखिए एक ट्रिक बता रहा हूं, ट्रिक को बढ़िया से देखिएगा। टेंस प्लेस डिजिट जो आया है, multiply tens place digit with its successor. Nine के बाद क्या आता है, टेन। नाइन टेन जा कितना हुआ, नाइनटी। नाइन टेन जा नाइनटी। कंपेयर करेंगे इस दोनों को, ठीक है, कंपेयर करेंगे। कंपेयर 88, सेंटर में जो नंबर है इसको कंपेयर करेंगे। कंपेयर 88 विथ 90। 88 क्या है, छोटा है 90 से, 88 स्मॉलर देन 90। क्या बोला फिर से सुनना, 88 सेंटर में जो नंबर दिख रहा है आपको 88 smaller than 90, it means, it means छोटा वाला पिक करेंगे। फोर और सिक्स में स्मॉल कौन है, फोर है, फोर आएगा आंसर। आंसर आ गया अपना 94। क्या आ गया इसका आंसर, 94। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, धीरे धीरे स्पीड बढ़ाएंगे, लर्निंग मस्ट। 13689, क्वेश्चन क्या है, 13689। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम पेयरिंग करेंगे राइट साइड से 89 एंड 136। ठीक है, ये 136 जो है, 136 किसके किसके बीच आता है जल्दी बताइए। 136 किसके बीच आएगा, ये आपको दिख रहा होगा, in between 121 and 144, in between 121 144, one ये 136 जो है 12 स्क्वायर से कम है एंड 11 स्क्वायर से ज्यादा है, 11 स्क्वायर 121। ठीक है, मींस हमें जो है आंसर का दो प्लेसेस है ना, tens place and Ones place. Tens place digit मिल गया है, क्योंकि अभी क्या इसमें स्मॉलर कम वाला लेते हैं तो 11 आ गया, ठीक है, 11 गॉट। अब यहाँ पे क्या करना है, 11 और ये 89 जो आपको दिख रहा होगा, 89, 89 के यूनिट्स प्लेस पे क्या है, 9 है ना, तो 9 का दो पॉसिबिलिटी है, या तो 3 या 7। अब पता कैसे चलेगा भैया कि ये 3 लेना है या 7 लेना है। टेंस प्लेस पे 11 आया था, 11 नेक्स्ट क्या आता है, 11 के बाद 12 आता है, मल्टीप्लाई कर दीजिए, 132 आएगा मल्टीप्लाई करके। इस 132 को हम कंपेयर करेंगे, क्या करेंगे, 132 को कंपेयर करेंगे, क्या करेंगे, कंपेयर। कंपेयर कीजिए किससे, सेंटर वाले नंबर से। 136 बड़ा है 132 से, ठीक है, 136 ग्रेटर देन 132, ग्रेटर मींस 3 और 7 में से बड़ा वाला पिक कर लेना है, 7। एंड हमारा क्या है, आंसर आ गया, क्या आया आंसर, 1 1 7। नेक्स्ट क्वेश्चन है 7 5 6 9। पहले इसको रब कर देते हैं। 7 5 6 9 में यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको पहले पेयरिंग करेंगे, राइट साइड से दो दो का ग्रुपिंग करेंगे, ठीक है, we will pair from right side, 7 5 6 9। देखिए आंसर का दो प्लेस है, tens place ones place. Tens place कैसे डिसाइड होगा, थोड़ा सा फास्ट बताता हूँ। 75 किसके बीच में है, 75 64 एंड 81 के बीच में आता है, ठीक है। 64 क्या है, 8 स्क्वायर, 81 क्या है, 9 square. 75 comes in between, तो इसमें क्या हम कम वाला लेते हैं, तो मीन्स 9 नहीं लेंगे, 8 लेंगे। यहाँ पे क्या आ गया, 8। टेंस प्लेस पे कौन सा आएगा उसको पिक करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, 8 के नेक्स्ट क्या आता है, 9, मल्टीप्लाई कीजिए इसको, 8 9 का क्या होता है, 72। इस 72 को हम सेंटर वाले नंबर से क्या करें, कंपेयर कर देंगे, ठीक है। 75 ग्रेटर देन 72 है ना, ठीक है, मीन्स वंस प्लेस पे यहाँ पे देखिए 9 है ना 69 में, 9 मीन्स दो ऑप्शन, कौन सा दो ऑप्शन है देखिए, एक तो या 3 हो सकता है या 7 हो सकता है, क्योंकि 3 का स्क्वायर 9 होता है, 7 का स्क्वायर 49, मीन्स यहाँ पे दोनों ऑप्शन है। 75 ग्रेटर देन 72 है, आंसर में ग्रेटर वाला पिक कर लेंगे 7।
आंसर आ गया eighty seven, eight seven eighty seven, understood. Next है six seven two four, six seven two four को भी हम पेयर करेंगे पहले, वी विल पेयर फर्स्ट, ठीक है। सिक्स सेवन टू फोर को पेयर करेंगे तो six seven and two four कर लिया पेयरिंग। आंसर का भी दो प्लेसेज आएगा, ones place, tens place. Tens place ये, ये पहले निकालेंगे तो ये एट सिक्सटी सेवन जो है ये डिसाइड करेगा टेंस प्लेस का। सिक्सटी सेवन किसके बीच में आता है देखिए क्वेश्चन में, सिक्सटी सेवन किसके बीच में है, sixty four eighty one. Sixty four क्या है, eight square and nine square eighty one. Smaller वाला पिक करेंगे, ये आ गया यहाँ पे एट, ठीक है। वंस प्लेस निकालने के लिए ट्वेंटी फोर जो आपको दिख रहा होगा, ट्वेंटी फोर का यूनिट्स प्लेस फोर डिसाइड करेगा, टू एट, तो टू का स्क्वायर फोर होता है, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर में वंस प्लेस क्या होता है, फोर होता है। मीन्स इस लोकेशन पे यूनिट्स प्लेस पे या तो टू आ सकता है या एट आ सकता है। इस दोनों में से कौन आएगा, कौन डिसाइडिंग फैक्टर है। आंसर का जो टेंस प्लेस है उसके नेक्स्ट वाला मल्टीप्लाई करता है सक्सेसर से, एट नाइन जा हो गया सेवेंटी टू, सेवेंटी टू से कंपेयर करेंगे इसको सेंटर वाले नंबर को। सिक्सटी सेवन क्या है, छोटा है किससे, सेवेंटी टू से। इसका मतलब क्या हुआ, स्मॉलर वाला पिक हो जाएगा टू, आंसर आ गया एट्टी टू, ठीक है, अंडरस्टूड। नेक्स्ट है two nine one six, two nine one six, इसका भी पेयरिंग करेंगे, टू नाइन वन सिक्स पेयरिंग कर लिए। आंसर का भी दो प्लेसेस आएगा, एक तो टेंस एक वंस प्लेस। पहले कौन सा आएगा, टेंस प्लेस। कैसे डिसाइड होगा, ये ट्वेंटी नाइन डिसाइड करेगा। ट्वेंटी नाइन किसके के बीच में है, ट्वेंटी फाइव एंड थर्टी सिक्स के बीच में। ट्वेंटी फाइव से बड़ा है एंड थर्टी सिक्स से छोटा है। किसको प्रेफरेंस ज्यादा मिलेगा, ट्वेंटी फाइव को, कम वाले को। ट्वेंटी फाइव क्या है, फाइव स्क्वायर है, तो आंसर यहाँ पे फिल हो गया फाइव। टेंस प्लेस कैसे निकालेंगे, टेंस प्लेस ये सिक्सटीन बताएगा। सिक्सटीन का यूनिट प्लेस पे क्या है, सिक्स है। सिक्स मीन्स यहाँ पे दो ऑप्शन है, आइदर फोर और सिक्स। फोर स्क्वायर सिक्सटीन होता है, उसके में सिक्स आएगा। सिक्स स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है, उसमें भी यूनिट प्लेस पे सिक्स आता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, किसको पिक करना है, टेंस प्लेस पे जो आंसर का उसका नेक्स्ट सक्सेसर से मल्टीप्लाई करेंगे, five into six, five six होता है थर्टी। अब इस थर्टी को हम कंपेयर करेंगे किससे, इस सेंटर वाले नंबर से, मीन्स ट्वेंटी नाइन से।
29 जो है छोटा है किससे, 30 से। प्रेफरेंस किसको मिलेगा, छोटे वाले को। आंसर आ गया 54। Understood? Thank you, all the best.